Morning to all of you. जो भी इस वीडियो को देखेंगे आफ्टरनून में, वेरी गुड आफ्टरनून। इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे बांग्लादेश प्रीमियर लीग के होने वाले आज के पहले मैच की। बांग्लादेश प्रीमियर लीग हमारी एक प्रीमियम सीरीज है और कंटिन्यू हमने इसमें बड़ी विनिंग की है। आज भी आपको हमारी विनिंग देखने को मिलेगी। आज टोटल पाँच मैचेज हम कवर करने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हो सुपर सैटरडे है। बांग्लादेश प्रीमियर लीग के तो जनरली दो मैच होते हैं एक दिन में। आज इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी, जिसको आप यू ए टी ट्वेंटी भी कहते हो, इसके भी आज दो मैचेज आपको देखने को मिलेंगे। साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का फाइनल मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। डेढ़ करोड़ की हमने विनिंग की इस साल। इस विनिंग को और भी एक अलग लेवल तक हम लेकर के जाएंगे, फाइनल टच इसको देते हुए। पाकिस्तान सुपर लीग आने वाला है हमारी मोस्ट प्रॉफिटेबल सीरीज, जल्दी ही आपको उसके बारे में भी वीडियोज देखने को मिलेंगे। डीपली एनालिसिस करेंगे सबसे पहले वेन्यू एंड पिच रिपोर्ट पे। ये मैच होने वाला है ढाका में। ढाका में इस सीजन टोटल 14 मैचेज हुए हैं, जिसमें से 11 मैचेज जीता है बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, यानी बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने 11 मैचेज जीते हैं। टीम टॉस जीत करके पहले फील्डिंग करने का फैसला करेगी। बाकी जो तीन मैचेज हुए हैं वो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। मैं आपको दिखाता हूँ, शुरू से मैं चलता हूँ। स्टार्टिंग में आठ मैचेज खेले गए थे फेज वन में। आठ के आठ मैच बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता था। पाँच विकेट से जीता, एक सौ तिरालीस बना चेस हो गया, वन सेवेंटी सेवन बना वो भी चेस हो गया सात विकेट से, एक सौ चौंतीस बना चेस हो गया, एक सौ इक्कीस बना चेस हो गया, एक सौ छत्तीस बना चेस हो गया, एक सौ सत्तासी बना ये भी चेस हो गया, एक सौ बीस बना चेस हो गया, एक सौ इकसठ बना चेस हो गया। यानी स्टार्टिंग के जो आठ मैचेस थे वो ढाका में खेले गए थे, फिर सिलहट में मैचेस स्टार्ट हो गए थे। अब लास्ट के कुछ मैचेज ढाका में हुए हैं। लास्ट के अगर मैं तीन मैचेस की बात करूँ, ये फिर से बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। एक सौ चौबीस बना चेस हो गया, एक सौ तिरपन बना चेस हो गया, एक सौ पचहत्तर बना ये भी चेस हो गया। लेकिन बीच में तीन मैचेज हुए थे ढाका में, एक सौ पचहत्तर बना डिफेंड हो गया, एक सौ पैंतालीस भी डिफेंड हो गया और एक सौ उनचास भी डिफेंड हो गया। ये जो तीन मैच हैं वो जीता बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने। दोनों टीम के अभी तक के सफ़र की बात करें, दोनों ने ही सात सात मैचेज खेले हैं, दोनों ने ही पाँच पाँच मैचेज जीते हैं और दो दो मैचेज हारे हैं। अल अमीन हुसैन का इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, बाबर आजम अच्छा खेल रहे हैं, बिलाल खान का अच्छा रिकॉर्ड है, तेरह मैच में तेईस विकेट है। नजीबुल्लाह जदरान को साकिब अल हसन ने तीन बार आउट किया, तो नजीबुल्लाह जदरान तो आ, कुछ खास इधर में कर नहीं पा रहे, लेकिन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बेंच पे कुछ प्ले, इसके अलावा प्लेयर्स बैटल यहाँ पे देख सकते हो, साकिब अल हसन वाला मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा एम हसनैन ने, मोहम्मद हसनैन ने चार बार आउट किया बाबर आजम को।
अब आते हैं हेड टू हेड मैच देख लेते हैं। इस सीजन दोनों टीम के बीच में कोई भी मैच नहीं हुआ है, दो मैच अभी होगा, आज एक होने वाला है, एक और होगा, आपको देखने को मिलेगा। 132 बनाया था CCH ने, रंगपुर ने इसको चेस कर लिया था। जियाउर रहमान और इन्होंने दो विकेट लिया। रोनी तालुकदार ने अच्छा किया। रंगपुर राइडर्स ने 179 बनाया, CCH की टीम ऑल आउट हो गई, चेस नहीं कर पाई। उमर जाई ने अच्छा किया, एस होम ने और जियाउर रहमान ने। एक सौ तिरसठ बनाया, रंगपुर ने इसको चेस कर लिया। अब Playing 11 देख लेते हैं। तंजीद हसन एक मैच में इन्होंने पचासा मारा, एक में उनचास बनाया, बाकी में फ्लॉप रहे हैं। जॉस ब्राउन ने काफ़ी अच्छी शुरुआत की, बिग बैश लीग इनका काफ़ी शानदार गया था, 140 बनाया था, एक तिरपन बनाया था, बहुत ही हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, आप इनको ले सकते हो अपनी टीम में। टॉम ब्रूस भी तीन मैच खेला है और काफ़ी अच्छा किया है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। शहादत हुसैन, इन्होंने कुछ अच्छी पारियां खेली हैं, अच्छा कर सकते हैं, बैटिंग फर्स्ट हो चाहे बैटिंग सेकंड हो। नजीबुल्ला जदरान, स्टार्ट इन्होंने अच्छा किया था, लास्ट के मैचेज में फ्लॉप जा रहे हैं। एस अली कुछ खास कर नहीं पा रहे, बॉलिंग ज़रूर करा रहे हैं। एस होम भी इस सीजन कुछ खास कर नहीं पाए हैं। सईदुल इस्लाम की बात की जाए, इन्होंने लास्ट मैच में तीन विकेट लिया था, उसके पहले फ्लॉप रहे थे लगातार। यहाँ पे अच्छा किया और यहाँ पे अच्छा किया, दो मैच में इन्होंने अच्छा किया है। इनकी बात करें, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं, लगातार तीन से चार ओवर करा रहे हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है, ले सकते हैं विकेट। इनकी टीम की तरफ से सबसे अच्छी बॉलिंग जो बॉलर कर रहा है वो है बिलाल खान। विकेट्स भी मिल रहे हैं इनको, लास्ट दो मैच से ज़्यादा विकेट्स नहीं मिले, लेकिन बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल है, रन कम देते हैं, यॉर्कर्स वगैरह फेंकते हैं ज़्यादा। अल अमीन हुसैन को विकेट्स मिल रहे हैं, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बेंच पे कुछ प्लेयर है, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। जो भी खेलेगा आप यहाँ स्क्रीनशॉट लेकर के बाद में देख लेना। रंगपुर राइडर्स की बात करें, रोनी तालुकदार को हमने लास्ट मैच में लिया था, थर्टी नाइन की इनिंग खेली थी, अच्छे प्लेयर हैं, लास्ट सीजन अच्छा गया था। इस सीजन लगातार फ्लॉप हुए हैं और हमने केवल यहीं पे इनको लिया और यहाँ इन्होंने अच्छा किया था। ये सभी चीज़ें न्यूज के बेसिस पे पॉसिबल होती हैं। बाबर आजम लगातार अच्छा खेल रहे हैं। साकिब अल हसन कैप्टन की फिर से चॉइस है, हमने इस मैच में इनको कैप्टन भी बनाया था, अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया था हमने। रिपन की बात की जाए, ठीक ठाक प्लेयर है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना। सुपर स्मैश में इनका अच्छा नाम है, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। नूरुल हसन की बात की जाए, ये भी एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में, अगर कोई अच्छा ऑप्शन ना हो उस केस में। समीम हुसैन कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, ये भी कुछ खास नहीं कर रहे हैं। मेहंदी हसन आपके लिए मस्ट पिक है, लास्ट दो मैच में पाँच विकेट ले चुके हैं। आर मंडल की बात की जाए, तीन ओवर कराते हैं, यहाँ दो एक, यहाँ विकेट नहीं मिला। हसन महमूद इनके मेन बॉलर हैं।
सलमान इरशाद शानदार बॉलर है, तो ये दोनों आपके लिए मस्ट पिक हैं। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। बात करते हैं dream11 team की। यहाँ से इंपॉर्टेंट आपके लिए है टॉम ब्रूस। आप नूरुल हसन को भी ले सकते हो, अच्छे बैट्समैन है, बट बैटिंग की मिडिल ऑर्डर में आती है। बाबर आजम और यहाँ से मैंने जॉस ब्राउन को लिया है, आप यहाँ पे ले सकते हो। नजीबुल्लाह जदरान अगर खेलते हैं तो ले सकते हो। एंड इसके अलावा यहाँ पे और कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है। तंजीद हसन भी दो मैच में अच्छा खेल चुके हैं, अच्छा कर सकते हैं। आगे चलते हैं। यहाँ पे साकिब अल हसन और मेहंदी हसन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पे अगर देखा जाए तो नबी खेलेंगे नहीं, उमर जाई खेलेंगे नहीं। एस होम अभी तक फ्लॉप रहे हैं। जियाउर रहमान अच्छा कर सकते हैं, अच्छे प्लेयर हैं, हेड टू हेड में भी इनका नाम आया था। बिलाल खान, आलमीन हुसैन, हसन महमूद, एस इस्लाम, सलमान इरशाद और इनको मैंने लिया हुआ है। इसके अलावा जो ऑप्शन है मैंने आपको Playing 11 के वाइस कैप्टन के ऑप्शन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे साकिब अल हसन को ही आपको कैप्टन बनाना है। वाइस कैप्टन के बहुत सारे ऑप्शन हैं। बॉलिंग में मैंने आपको रिकॉर्ड दिखाया, आप इनमें से किसी को बना सकते हो। मेहंदी हसन अच्छा कर सकते हैं, अभी तक बैटिंग से उतना नहीं किया है क्योंकि बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है। पिछले सीजन्स में आप देखोगे तो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आते थे, तब ये वाइस कैप्टन की ज़्यादा अच्छी चॉइस थे, लेकिन विकेट लगातार ले रहे हैं तो आप इनको बना सकते हो। इसके अलावा बाबर आजम एक बहुत अच्छी चॉइस है, इनको बना सकते हो। टॉम ब्रूस को भी आप बना सकते हो। बॉलिंग में जो बेस्ट होंगे सीवीसी की चॉइस, अल अमीन हुसैन को लगातार विकेट मिल रहा है, बिलाल खान है वाइस कैप्टन की चॉइस। यहाँ से सलमान इरशाद है, एच महमूद भी ले सकते हैं दो तीन विकेट। तो ये चार में से आप किसी को बना सकते हो। पेड मेंबरशिप की बात की जाए, हमारा एकमात्र व्हाट्सएप नंबर है nine one four zero two double three four seven four. हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, विनिंग भी सबसे ज़्यादा हाई होती है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।